जेन दोस्तों स्वागत है आप सभी का ओनलाइन स्टडी UK में ओनलाइन स्टडी UK में हम बात करने वाले हैं NCRT का क्लास 10th का सेकेंड चेप्टर है हमारा अमल छारक एवं लवन ठीक है तो Acid Base and Salt की हम बात करेंगे इस चेप्टर में और इसके सारे MCQ करेंगे ठीक है Part 1 और Part 2 इसी में कर देंगे ठीक है काफी MCQ है इसमें तो बने रही है ओनलाइन स्टडी UK के साथ पहला question हमारा आता है First question किसी भी उदासीन विलेन का pH होता है ठीक है तो What is the pH of natural neutral solution ठीक है तो neutral solution का हमारा pH कितना होता है ठीक है 5, 7, 14, 0 कितना होता है ये होता है आपका 7 होता है option number B आपका right है ठीक है आपका B आपका right है 7 होता है उनके से भी neutral का pH है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 2 question number 2 है निम्नांकित में से कौन लमण है तो लमण कौन सा है which of the following is salt HCL NaOH K2 SO4 NH4 OH ठीक है तो कौन सा है लमण लमण आपका salt इन में से कौन सा है salt की हम बात करें तो salt है आपका K2 SO4 ठीक है K2 SO4 option number C आपका right answer है ठीक है K2 SO4 इसके बाद next हो गया question number 13 किसी भी लाल तप्त आईरन पर जलवास्प प्रवाहित करने पर कौन सा योगिक प्राप्त होता है which compound is obtained when water vapor is passed over the red hot iron ठीक है तो A option हो गया FeO B हो गया Fe2O3 C option हो गया Fe3O4 और D option है FeS ठीक है तो कौन सा किसी भी लाल तप्त आईरन पर जलवास्प प्रवाहित करने पर कौन सा योगिक प्राप्त होता है कौन सा होता है ये होता है आपका Fe2O4 ठीक है sorry Fe3O4 होता है ठीक है Fe3O4 यानि कि option number C आपका right answer है Fe3O4 ठीक है इसके बाद next हो गया question number 4 question number 4 की बात करें तो हमारे सरीर में pH कितने पराप्त के बीच कार्री करता है तो between the what of range does the pH work in our body ठीक है तो A हो गया option 66.8 7 से 7.8 हो गया 2.1 से 2.3 3.8 हो गया और D option हो गया 5.1 से 5.8 हो गया ठीक है तो क्या होता है जो परास होती है जो body time body का pH होता है बात करें human body का pH होता है वो होता है उसकी जो परास होती है उसकी जो range होती है वैसे जो real में 3.7.35 से 7.45 के बीच में होती है ठीक है तो इसके near by जो हमारा option होगा हम उसे चूच करेंगे तो 7.0 से 7.8 को दिया गया है option number B आपका right answer है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 5 question number 5 है baking powder का अनुसूत्र क्या है what is the molecular formula of baking powder तो baking powder का अनुसूत्र ठीक है molecular formula कौन सा है Na2CO3, CaCO3, NaHCO3 और NaNO3 ठीक है तो कौन सा होता है baking powder का baking powder का बात करें तो इसे बोलते है sodium bicarbonate ठीक है क्या बोला जाता है sodium sodium bicarbonate बोला जाता है ठीक है bicarbonate बोला जाता है इसे sodium bicarbonate और इसका जो सूत्र होता है formula जो होता है NaHCO3 होता है NaHCO3 option number C आपका right answer है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 6 question number 6 के हम बात करें निमने लिखित में कौन विजाती ये योगिक है निमने लिखित में कौन विजाती ये योगिक है तो विजाती ये योगिक की बात करनी है which of the following is a heterogeneous compound तो heterogeneous compound इन में से कौन सा है चूना पत्थर, limestone, खड़िया चौक, संग मरमर, marble, plaster और पेरिस, P.O.P. ठीक है तो इस में से विजाती ये योगिक यानि के heterogeneous compound कौन सा है आपका option number D, आपका right answer है plaster of Paris option सही है ठीक है तो ये इसका plaster of Paris का अगर formula पोचता है C.A.S.O.4.harp H2O होता है ठीक है हाप H2O होता है इसके बाद next होगया question number 7 question number 7 की बात करें तो निमनलिकित में सेहत का कौन सा मान छारक विलेन मान देता है ठीक है तो which of the following is a health value given the value of the base solution ठीक है तो base solution कौन सा देता है option number A2, B7, C6 और D13 ठीक है तो कौन सा देता है ये देता है option number D आपका 13 ठीक है इसके बाद next होगया question number 8 question number 8 की बात करें तो निमनलिकित अमलों में से कौन परबल अमल है निमनलिकित अमलों में से कौन परबल अमल है which of the following acids is a strong acid तो strong acid इस परकार का question एक बनता है काफी महत्पूर्ण question है ये ठीक है तो इस परकार का question काफी बनते हैं ठीक है तो परबल अमल परबल अमल यानि की स्टॉंग एसीड कौन सा है लेक्टिक अमल लेक्टिक एसीड हो गया एसकॉर्बिक अमल एसकॉर्बिक एसीड और सल्फूरिक एसीड हो गया और फॉर्मिक अमल यानि की फॉर्मिक एसीड हो गया ठीक है तो स्टॉंग एसीड कौन सा है इन में से सबसे ज़्यादा strong acid आपका, option number C, आपका right answer है, sulfuric armor ठीक है, sulfuric armor आपका सबसे strong acid होता है, ठीक है, इसके बाद next हो गया question number 9, निमनलिकित में कौन छारक नहीं है, which of the following is not a base, base कौन सा नहीं है, कोह, NACL, AL, OH holterize और ZN, ठीक है, तो इन में से कौन सा छारक नहीं है, base कौन सा नहीं है, आपका NACL क्या है, base नहीं है, ठीक है, base नहीं है, option number B, आपका right answer है, इसके बाद next हो गया question number 10, question number 10 की बात करें, तो question number 10 है, निमनलिकित छारक हों में कौन प्रबल छारक है, ठीक है, तो प्रबल छारक कौन सा है, which of the following base is strong, it is alkali, ठीक है, तो प्रबल छारक इन में से कौन सा है, A हो गया NH4OH, B हो गया NAOH, C हो गया MGOH, hold twice, CUOH, hold twice, ठीक है, तो कौ कौन सा होता है, जो प्रबल छारक की बात करें हम, प्रबल छारक यानि के stronger जो base है, वो आपका कौन सा है, NAOH होता है, ठीक है, NAOH होता है, इसके बाद next हो गया, question number 11, question number 11 की बात करें, तो कुछ ऐसे बदार्थ होते हैं, जिनकी गंद अमलिया और छारकी अमाद्यम में बदल जो बदल जाती है, तो इन्हें कहते हैं, ठीक है, there is a some substance who's the odor change in the ascetic and basic mediums, they are called, ठीक है, तो उनकी जो गंद होती है, अमलिया गंद इशारकी अगंद वो क्याती है, बदल जाती है, तो उसे क्या कहते है, रंगी है सूचक, color indicator, B हो गया, गंदी है सूचक, odor indicator, और C हो गया, उ neutral और इन्हें से कोई नहीं, none of these, ठीक है, तो क्या होते हैं, ये होते हैं, गंदिया सूचक होते हैं, option number B आपका right answer है, odor indicator कहा जाता है, ठीक है, गंद अमलिया, गंद मतलब बदल देते हैं, तो ये गंदिया सूचक कहलाते हैं, odor indicator, ठीक है, option number B, इसके बाद next हो गया, question number 12, question number 12 है हमारा, सभी दहातू carbonate और hydrogen carbonate, अमले के साथ, अभिकरिया करके बनाते हैं, all metal carbonate and hydrogen carbonates react with acid form, acid to form, ठीक है, तो क्या बनाते हैं, ये संगत लवन, tempitable salt हो गया, ठीक है, और B हो गया आपका carbon dioxide, ठीक है, जल हो गया water, इनमें से सभी यानिकी all of these, ठीक है, तो क्या बनाते हैं, जो सभी धातू क्या बनाती हैं, carbonate और hydrocarbonate के अमले के साथ, अभिकरिया गर के क्या बनाती हैं, संगत लवन बनाती हैं, और carbon dioxide, carbon dioxide और जल आदी बन आती हैं, तो option number D आपका right answer होगा, ठीक है, इसके बाद next हो गया question number 13, question number 13 है, सभी अमलो में पाया जाता है, तो सभी अमलो में पाया जाता है, option number B आपका right answer है, hydrogen पाया जाता है, सभी अमलो में ठीक है, इसके बाद next हो गया question number 14 hydrogen युक्त सभी यौगिक होते है are all compounds contain the hydrogen ठीक है A हो गया amelie acid B हो गया चारी या base दोनु बोट इन में से कोई नहीं ठीक है तो क्या होता है जो hydrogen युक्त सभी यौगिक होते है तो क्यासे होते हैं ये ये होते हैं amelie होते हैं ठीक है कैसे होते हैं amelie यानि की acid होते हैं ठीक है acid होते हैं ये option number ए आपका सही answer है इसके बाद next हो गया question number 15 question number 15 की बात करें तो जल में गुलंसील छारक के बारे में क्या सत्ती है What is true about the about soluble base ए हो गया आपका इनहे छार कहते हैं दी जार कॉल्ड एलकाइलीज भी हो गया स्वाद कलवा होता है टेस्टेज बिटर और सी ऑप्सन हो गया प्रकृति संचारक होती है नेचरल इच कोरोसिव और डी ऑप्सन इनमें सभी all of them हो गया ठीक है तो जल में गुलंसील छारक के बारे में क्या सत्य होता है ये स सभी चीजें सत्य होती है सही है ठीक है राइट है डी ऑप्सन आपका सही है ठीक है all of them इन्हें छार केते हैं स्वात कलवा होता है इनके पर प्रकृति संचारक होते हैं ये ठीक है इसके बार नेक्स हो गया कोश्चन नमबर 16 कोश्चन नमबर 16 है पी एच में पी सूचक है इदा पी इंडिकेटर इन पी एच ठीक है यानि कि यह हो गया आपका पोटेंसियल ठीक है पोटेंसियल हो गया आपका यह उपसन नमबर एपोटेंसियल ठीक है भी हो गया आपका पावर बोथ हो गया सी और इनमें से कोई नहीं नना ओफ दीज ठीक है तो यह अगर पोटे होगा option number a आपका right answer होगा पी क्या होता है यह यह पीएच का अगर हम बात करें तो पीएच की जो full form होती है वो होती है potential of hydrogen ठीक है potential of hydrogen कभी कभी क्या कह देते हैं power of hydrogen भी कह देते हैं लेकिन main क्या है potential of hydrogen पीएच का ठीक है इसके बाद next हो गया question number 17 acetic अमल का प्राकरतिक सुरोत निमनलिखित में से कौन है which of the following is a natural natural source of acetic acid तो natural source कौन सा है आपका संत्रा सिर्का इमली और टमाटर ठीक है तो जो acetic acid ठीक है acetic अमल का अमल का प्राकरतिक सुरोत कौन सा है इसमें से यह आपका कौन सा है वेनेगर यानि की सिर्का आपका option number B आपका right answer है acetic अमल ठीक है तो सिर्के में ऐसा भी पूछा जागता है उल्टा कि सिर्के में कौन सा अमल पाया जाता है तो यह है acetic acid ठीक है इसके बाद next हो गया question number 18 citric अमल का प्राकरतिक सुरोत citric अमल का प्राकरतिक दर नेचरल सोर्ष तो आप सिर्टिक एसीड तो citric acid आपका खट्टे फलो में यानि की संत्रा और नीबू में पाया जाता है option number C ठीक है राइट है इसके बाद next हो गया question number 19 did in tardic aml जो tardic aml होता है इन-m Flowers Olोता है according to antibiotic इसके फाउंड इन-विच- जो tardic aml होता है वो किस्पर आता है इमली में पाया जाता है तो葉्नी में कौनसा अमल पाया जाता है टार्ट्रिक अमल पाया जाता है ठीक है कौन सा टार्ट्रिक अमल पाया जाता है टार्ट्रिक एसीड इसके बाद कोश्यन नंबर 20 की बात करें लेक्टिक अमल का प्राकरतिक सुरोत लेक्टिक अमल का प्राकरतिक होता है आपका दही ठीक है जाने के कट्र ठीक है तो दही को लेक्टिक में डही में कौन सा आंक पाया जाता है इसके बार next क IPS हो गया question number 21 खुश्शं नंबर 21 की बात करें चीटी के डंक और नैड़ को में कौन सा अंग पाया जाता है तो तो इसमें कौन सा अमल पाया जाता है, चीति के डंक और नेटल के डंक में, ठीक है, तो सिट्रिक अमल अमल सिटिक एसीड हो गया, लेक्टिक एसीड हो गया, और असिटिक एसीड हो गया, मेथेनोइक एसीड हो गया, ठीक है, तो कौन सा अमल पाया जाता है, इसमें कौन सा ए question number 22 की हम बात करें तो दातों का च्छै कप प्रारंब होता है काफी जगह पूछा गया है भी ठीक है when does teeth decay start तो when does tooth होते हैं दांत होते हैं वो कप decay होना प्रारंब कर देते हैं यह हो गया option मौह का pH 5.5 से अधिक होने पर when the pH of the mouth is greater than 5.5 मौह का जो pH होता है 5.5 से कम होने पर when the pH of the mouth is less than 5.5 और मौह का pH 7 होने पर when the pH of the mouth is 7 और इन में से कोई नहीं none of these ठीक है तो कौन सा होता है इसमें होता है जब मौह का pH क्या होता है 5.5 से क्या हो जाता है कम हो जाता है ठीक है 5.5 से कम होने पर क्या होता है दातूं का में 6 होना प्रारंब हो जाता है दातूं में कीडा लगना बोल देते हैं उसे ठीक है तो मुह का pH अगर 5.5 से कम होगा option number B आपका right answer है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 23 हमारे पेट यानि कि उदर से कौन सा अमल उत्पन होता है which of acids produced by stomach तो पेट में कौन सा उत्पन होता है अमल ठीक है तो first हो गया oxalic अमल ठीक है oxalic acid B हो गया citric acid citric acid C हो गया hydrochloric amyl hydrochloric acid और D आपका tartaric amyl tartaric acid ठीक है तो हमारे पेट में stomach में कौन सा acid पाया जाता है तो ये पाया जाता है hydrochloric amyl पाया जाता है ठीक है hydrochloric acid पाया जाता है option number C ठीक है hydrochloric amyl पाया जाता है इसमें हमारे पेट में ठीक है इसके बाद next हो गया question number 24 hydrochloric amlaeum sodium hydroxide के विलेन की अभिकरिया से उत्पन लवन को क्या कहते है what is the salt produced by the reaction of a solution of hydrochloric acid and sodium hydroxide called ठीक है तो क्या बोलेंगे इसे hydrogen chloride b हो गया sodium chloride और c option हो गया hydroxide और d हो गया none of these इन में से कोई नहीं है ठीक है तो कौन सा होता है hydrochloric amlaeum sodium hydroxide ठीक है hydrochloric amlaeum sodium hydroxide के विलेन की अभिकरिया से उत्पन अभिकरिया को क्या कहेंगे इसमें कहेंगे हम option number b आपका sodium chloride क्या हो जाएगा sodium chloride हो गया ठीक है NaCl इसके बाद next हो गया question number 25 question number 25 धोने का सोडे का रासानिक सूत्र है ठीक है धोने का सोडे का रासानिक सूत्र ठीक है तो धोने का सोडा कौन सा होता है धोने का सोडा आपका होता है option number a आपका Na2CO3.10H2O ठीक है Na2CO3.10H2O धोने का सोडा होता है आपका ठीक है इसके बाद next हो गया question number 26 question number 26 की बात करें तो बेकिंग सोले का रासानिक नाम है दा केमिकल नेम ओब बेकिंग सोला तो बेकिंग सोले का रासानिक नाम क्या है A option हो गया sodium carbonate B हो गया sodium hydrogen carbonate C हो गया calcium carbonate और D option आपका हो गया calcium hydrogen carbonate ठीक है तो कौन सा होता है यह होता है आपका sodium hydrogen carbonate को बेकिंग सोले के नाम से जाना जाता है ठीक है बेकिंग सोला sodium hydrogen carbonate option number B आपका right answer है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 27 सेवन बेकिंग सोडे का रासाइनिक सूत्र ठीक है बेकिंग सोडे का रासाइनिक सूत्र की बात करें तो सोडियम हाइड्रो जन कार्बोनेट इसका सूत्र हो उसका नाम होता है ठीक है बेकिंग सोड़ा तो इसके बात करें एने टू एने टू सियो थरी एने एच फोर सी एल और NaHCO3 और NaCl ठीक है तो कौन सा होता है बेकिंग सोड़े का NaHCO3 होता है ठीक है बेकिंग सोड़ा क्या हो गया हमारा सोडियम हाइड्रोकसाइट कार्बोनेट इसके बार नेक्स हो गया कोश्चन नमबर 28 की बात करें तो जेल की इस्थाई का ठोड़ता हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है which used remove permanent hardness of water ठीक है तो A हो गया बेकिंग सोड़ा ठीक है बी हो गया धोने का सोड़ा वासिंग सोड़ा C हो गया विरंजक चूर्न बिलीचिंग पाउडर D आपका उप्शन हो गया इन में से कोई नहीं ठीक है तो none of these ठीक है तो जेल की स्थाई का ठोड किसका उपयोग किया जाता है ये किया जाता है धोने का सोड़ा वासिंग सोड़ा यूज किया जाता है ओप्शन नमबर B आपका राइट आंसर है ठीक है धोने का सोड़ा वासिंग सोड़ा इसमें यूज किया जाता है धावन सोड़ा भी बोल देते हैं ठीक है ना इसके ब तो fire register में कौन सा जो soda अमल होता है वो अगनी सामत में किसका उप्योग किया जाता है ठीक है fire register में तो किसका किया जाता है यह option हो गया sodium carbonate, calcium carbonate, sodium hydrogen carbonate और calcium bicarbonate इन में से किसका उप्योग किया जाता है sodium hydrogen carbonate का किया जाता है option number C आपका right answer है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 30 question number 30 की बात करें तो sulfate, earth, hydrate या hemitidrate का अन्य नाम है ठीक है another name of sulfate, semihydrate hemihydrate ठीक है का अन्य नाम क्या है तो क्या नाम है another name इसका another name की हम बात करें तो ये आपने इसमें comment box में आपने बताना है ठीक है तो इसका 30 question का आपने comment box में आपने इसका उत्तर आपने बताना है इसकी बात करेंगे next अब हम part 2 में चलेंगे ठीक है, part 2 में हम चलेंगे, part 2 की बात करें तो इसी lecture में तो question number 1 है हमारा part 2 का, ठीक है, litmus villain जो भैगनी रंग का रंजग होता है, यह किस पदार्थ का बना होता है litmus solution, which is a violet colors pigment is made of which substance ठीक है, तो किस सब्टांस का यह बना होता है, यह आपका कवक, यानि कि फंगी lechain हो गया, gymnos पर्स हो गया, इन में से कोई none of these, ठीक है, तो यह बना होता है, lechain का बनाता है option number B, आपका lechain सही answer है, इसका ठीक है, इसके बार next हो गया question number 2, question number 2 है निमनलिखित में से कौन सा सूचक की तरह इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, which of the following cannot be used any indicator, हल्दी यानि कि टर्मरिक, मैथिल ओरेंज मैथिल ओरेंज हो गया, फिन मैं से हम indicator की तरह use हम किसको नहीं कर सकते सूचक की तरह, सूचक की तरह हम नहीं कर सकते, यानि कि मूली को, रेडिस को हम सूचक की तरह, indicator की तरह नहीं कर सकते हैं, ठीक है, option number D इसके बाद next हो गया, question number third, question number third है निमनलिखित में कौन गंधी या सूचक नहीं है, which of the following is not aromatic indicator, ठीक है vanilla, प्याज, onion हो गया, सकरकंद, sweet potato, और long का तेल, यानि की, clove oil, ठीक है तो इन में से कौन गंधी या सूचक नहीं है, गंधी या सूचक, गंधी या सूचक कौन सा नहीं है यह आपका सकरकंद यानि की, sweet potato, जो है आपका गंधी या सूचक, यानि की, नहीं है, aromatic indicator नहीं है, ठीक है इसके बाद next हो गया, question number four, निमनलिकित में कौन दुछार की या अमल है which of the following is is a diabetic acid, diabetic acid कौन सा है, HCl, S3PO4 HNO3, S2SO4 ठीक है, तो दुछार की या अमल होता है, दुछार की या अमल होता है, आपका option number D, H2SO4 ठीक है, क्या होता है H2SO4, इसके बाद next हो गया question number five, potas alum होते हैं, potas alum contain, एक साधारन लवन, a simple salt B हो गया, एक मिसरित लवन a mixed salt, एक अमली लवन हो गया, an acidic salt हो गया, एक दुछ लवन हो गया, a dike salt, ठीक है तो potas alum होते हैं, potas alum क्या होता है आपका, एक दुछ लवन होता है, dike salt होता है, ठीक है, option number D, आपका right answer है एक दुछ लवन होता है, potas alum, ठीक है, dike salt इसके बाद next हो गया, acetic अमल, एक दुरबल अमल होते हैं, क्योंकि acetic acid is weak acid, because किसलिए, इसके जलिये विलैन, अमलिये होते हैं its aqueous solutions are acidic, और ये ज़्यादा आइनित होते हैं, ionized होते हैं, they are more ionized ये कम आइनित होते हैं ionized होते हैं, they are less ionized, ये COOH समू रखते हैं they are contain COOH group तो क्या होता है, acetic अमले एक दुर्बल अमल होते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं कम आइनित होते हैं, ionized कम होते हैं, they are less ionized, ठीक है option number C, आपका right answer है, ये कम आइनित होते हैं, इसके बाद next हो क्या question number 7, निमनलिखित में सबसे प्रबल लवन कौन सा है, ठीक है which of the following is strong salt NACL, CACL2 BASO4, LICL ठीक है, तो निमनलिखित में प्रबल लवन कौन सा है, तो प्रबल लवन कौन सा होता है, इसमें which of the following is strongest salt, strongest salt कौन सा होता है, आपका NACL होता है, ठीक है इनमें कौन सा है NACL आपका strong salt है, strongest salt होता है ठीक है इसके बाद next हो गया question number 8 question number 8 की बात करें तो निमने लिखित में कौन से एक अधिक अमलीय लवन बनाएगा एक से अधिक अमलीय लवन कौन बनाएगा which of the following will be form of more than one acidic salt ठीक है CS3 COH, S3PO4, CS3, CS2 COH और ZNO ठीक है तो इन में निमने लिखित में से कौन सा अधिक अमलीय लवन बनाएगा तो अधिक अमलीय लवन बनाएगा एक से अधिक तो कौन बनाएगा option number B आपका right answer है S3PO4 ठीक है S3PO4 इसके बाद next हो गया question number 9 question number 9 एक विलेन किसी नीले लिटमस को लाल रंग में पलनित करेगा और तो संभवता विलेन का pH मान होगा ठीक है if a solution turn a blue लिटमस into red colors then the pH value of the solution will be probably be ठीक हो गया 8, 10, 12, 6 ठीक है तो क्या होगा इन में से pH का जो value होगी वो होगी आपकी 6 होगी ठीक है option number D आपका right answer है pH value 6 होगी ठीक है इसके बाद question number 10 होगा जल के अमली एक चारकी विलेन किसके कारण विद्धुत के सुचालक होते हैं acidic and basic solutions of water and good conductor of lexity because H plus OH minus H plus और OH दोनू इन में से कोई नी नन आफ दीज ठीक है तो जल के अमली और चारकी विलेन किसके कारण विद्धुत के सुचालक होते हैं तो किसके कारण होडते हैं ये होते हैं option number C आपका H plus और OH minus के कारण दोनू के कारण होते हैं ठीक है इसके बाद next हो गया question number 11 निम्न में कौन से धातू थंडे जल से अभिकरिया कर धातू hydroxide बनाएंगे which of the following metals will react with cold water to form metal hydroxide ठीक है तो sodium sodium potassium sodium and potassium हो गया magnesium sodium sodium and copper हो गया इन में से कोई नहीं none of these हो गया ठीक है तो कौन सा होता है ये ये होता है आपका sodium even potassium ठीक है कौन सा होता है sodium even potassium तो थंडे धातू जल से अभिकरिया कर धातू hydroxide कौन बनाएंगे sodium और potassium बनाएंगे इसके बाद next हो गया question number 12 निम्न लिखित में से किस billion का उपयोग दिवारों की सफेदी के लिए किया जाता है which of the following solution is used with whitened walls ठीक है दिवारों की सफेदी के लिए किया जाता है c a h co3 whole trice हो गया c a o h whole trice और na o h हो गया na h co3 ठीक है तो इन में से कौन सा दिवारों के सफेदी के लिए यूच किया जाता है ये किया जाता है आपका option number b आपका c a o h whole trice का उपयोग किया जाता है दिवारों की सफेदी के लिए ठीक है इसके बार next हो गया question number 13 question number 13 है निमनलिखित में से कौन सा बूजह हुआ चूना होता है which of the following is selected lime select lime c a o ठीक हो गया c a o h whole trice c a co3 और c a ठीक है तो कौन सा होता है बूजह हुआ चूना आपका बूजह हुआ चूना होता है c a o ठीक है किसी a o होता है आपका बूजह हुआ चूना option number a आपका right answer है इसके बाद next हो गया question number 14 question number 14 है लवन एने टू सीओ थी का जली ये विलेन का pH होगा the pH of equation solution of salt na co3 ठीक है na2 na2 co3 होगा ठीक है तो na2 लवन जो है na2 co3 का जो बिलेन का जली ये pH कितना होगा साथ साथ से अधिक साथ से कम इन में से कोई नहीं ठीक है तो किसमे होगा ये होगा option number B आपका साथ से अधिक है ठीक है साथ से क्या होगा अधिक होगा इसका ठीक है इसके बाद next होगा question number 15 acetic amal का IUPAC नाम है the IUPAC name of acetic acid is ठीक है तो acetic amal का IUPAC नाम क्या होगा ethenoic amal ठीक होगा ethenoic acid methanoic amal अधिक होगा प्रोपेन ओन होगा और इन में से कोई नहीं none of these होगा ठीक है तो acetic acid का जो नाम है IUPAC नाम IUPAC नाम की बात करें तो ethenoic amal होता है क्या होता है ethenoic amal होता है option number A आपका right answer है ठीक है इसके बाद next होगा question number 16 निमनलिकित में कौन सा आयन लाल लिटमस को नीला कर सकता है which of the following ions can turn red, litmus, blue ठीक है तो red, litmus को blue, litmus कौन सा कर सकता है H हो गया hydrogen, OH हो गया CL minus और O2 minus ठीक है तो कौन सा कर सकता है litmus ये कर सकता है OH ठीक है OH कर सकता है option number B आपका right answer है इसके बाद next होगया question number 17 कोई भी लिएन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है इसका pH संभवत होगा if a solution turn blue litmus paper red its pH value probably be 5, 7, 8 और 10 ठीक है तो क्या होगा इसमें कोई भी लिएन नीले लिटमस पत्र को अगर लाल कर देगा तो इसका संभवत है जो pH होगा इसका होगा 5 होगा ठीक है कितना होगा 5 होगा option number A आपका right answer है ठीक है इसके बाद next होगया question number 18 question number 18 की बात करें तो auxilic aml का प्राकृतिक सुरोत निमनलिखित में से कौन है which of the following is a natural source of auxilic acid संत्रा ओरेंज टमाटर टमैटो होगया सिरका वेनेगर इमली टर्मिनेंड ठीक है टर्मिनेंड होगया इसके बाद ये बात करें तो auxilic acid किसमें होता है auxilic acid का जो सुरोत होता है आपका टमाटर होता है ठीक है टमाटर होता है इसके बाद next होगया question number 19 plaster of Paris का रासाइनिक सूत्र P.O.P. बोल देते हैं से the chemical formula of P.O.P. यानि की plaster of Paris is C.A.S.O.4.H.2O C.A.S.O.4 half H.O.O. N.A.2.CO.3 dot H.O.O. इन में से कोई नहीं ठीक है तो क्या होता है C.A.S.O.4. half H.O. होता है plaster of Paris ठीक है plaster of Paris का जाता है इसके बाद next हो गया question number 20 question number 20 हो गया litmus civilian जब न तो अमली होता है और नहीं छारी होता है तो यह किस रंग का होता है what color is when litmus solutions neither acidic nor basic तो यह किस color का होगा ठीक है तो लाल यानि की red नीला blue बैगनी purple और काला black ठीक है तो यह किस color का हो माना जाता है यह color माना जाता है आपका बैगनी ठीक है यह किस color का होता है बैगनी यानि की purple color का option number C आपका right answer है ठीक है तो इसमें हमने 50 question करे कुल और अगला वीडियो अच्छी लगी तो share ज़रूर कर दें और like, share, subscribe जरूर कर दें ठीक है हमारा next chapter होगा धातू metal and non-metal ठीक है इसको लेकर जल्दी ही मिलते हैं ज़्यादा ज़्यादा like, share, subscribe कर दें धन्यवाद जहिंद चयह उत्राखन